जय मा दन्तेश्वरी अपसे कुछ देर पहले मुझे दन्तेश्वरी माता मंदिर में देवी का दर्शन करना और मा के आथिरवार लेने का सवभागे मिला मैं माहराजा प्रवीर चंद्रभजेव जी को भी पुना अपने स्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ मैं जब भी बस्तर आया हूँ जगदलपूर आया हूँ आप सभी साथ्यों ने हर बार इतना प्यार दिया है मैं इसका शब्दों में वर्णन नहीं कर सकता हूँ और जब भी बस्तर की धर्ति पर आना हो जाए और बलिराम कश्यप जी की याद ना आये ये कभी हो नहीं सकता है अगर सच्चे अर्थ में बस्तर को समझना क्योंकि मैं यहां संगढ़न का काम करता था हर इलाके में जाता था बहुत समय मैंने यहां बिताया और मुझे पूरे बस्तर को समझना आदिवासी समाज को समझना यहां की समस्याओं को समझना बलिराम जी कश्यप जी एक प्रकारते मेरे गुरू की तरह काम करते थे साथियों मेरा निरंतर प्रयास है कि आपके इस आसिरवात को यहां का विकास करके लोटाऊं दिन रात परिश्रम करके आपकी सेवा करके यह कर्ज मैं चुका सको मेरे परिवार जनों कॉंग्रेस ने तरफ पांच बर्स में 36 गड़की जो हालत कर दी है उसे पुरा देश देख रहा है कॉंग्रेस के विधाय को और मंत्रियों ने जो कारणा में यहां किये है उससे हर कोई तरस्त है चारों तरफ प्रस्टा चार का बोल बाला है 36 गड़ में अपराद चरम पर है हत्याओं के मामले में 36 गड़ अग्रणी राज्यों में पहुँच चुका है कभी कभी तो लगता है राजस्तान और 36 गड़ के बीच परदा चल रही है कि कहां सबसे ज़्यादा हत्याय होती है कहां सबसे ज़्यादा लूट होती है कहां सबसे ज़्यादा महिलाओं पर अत्याचार होते है राजस्तान और चत्तिसगड आज कल एक दूसरे किस परदा में लगे हुई है चत्तिसगड में विकास या तो पोस्टर और बैनरों में दिखता है या फिर कॉंग्रेस के नेताओं की तीजोरी में दिखता है कॉंग्रेस ने चत्तिसगड को अगर दिया है तो वो है जूठा प्रचार और गोटालेबाज सरकार जूठे प्रचार की आड में ये लोगों की आख में धूल जोगते है और आकंच प्रचार करते हैं इसलिए आज चत्तिसगड के कौने कौने से एक ही आवाज आ रही है हर कौने से एक ही आवाज आ रही है चत्तिसगड का हर एक व्यक्ति एक ही बात कह रहा है चत्तिसगड कह रहा है आवने महीन सहीब अहुण नहीज सहीब बदन के रही वो मेरे परिवार जनों ये बस्तर ये दड़्न कारण्या आज बना हो ऐसा नहीं है यहां आदिवासी मेरे भाई बैन मोधी प्रधान मंत्री बना उसके बाद आकर के नहीं बसे हैं भाजपा की सरकार बनने के बाद ये मेरे आदिवासी भाई बैन नहीं आये अरे यहां के लोग तो तब भी थे जब प्रभू स्रीराम यहां आये थे मेरे आदिवासी भाई बेहन चाहते थे इसलिए ही अट्रल जी की सरकार ने अलग छट्रिश गड़ का निर्मान किया भाजपास सरकारी थी अट्रल जी की सरकार थी जिसने केंद्र में अलग जन जातिये अलग मंत्राले बनाया जन जातिये विकास के लिए अलग बजेट बनाया और जन जातिये विकास के लिए पूरी सरकार के अंदर एक विभाग खड़ा कर दिया और कॉंग्रेस ने इतने दसतों का क्या किया भाई कॉंग्रेस ने बस्तर को भी दसकों तक नजर अंदाज किया आप लोगों की परवाई नहीं की उनके दो-चार ठेकेदारों को समालते थे और वही आपसे वोट लेकर के उनको दे जेते उनकी गाड़ी चल जाती थी उनको आपकी परवाई नहीं थी यह बाजपा सरकार है या मेडिकल कॉलेज इंजिनेरिंग कॉलेज बनाए भाजपा सरकार ने दंते वाड़ा में एजुकेशन सीटी बनाई और मैं तो उसको देखने गया था साथियों मैंने अपने जीवन का बड़ा हिस्सा यह मेरा सवभाग्य रहा है कि राजनिती में आने से पहले मेरे जीवन के बहुत भर्ष मैंने आदिवा सिक्षेत्रों में गुजा रहा है मेरा तो आप से सीधा नाता है दिल का नाता है मुझे गर्व है कि देश की पहली आदिवासी महिला राश्पती बनाने का गवरों भी भाजपा को मिला है आप जानते हैं कॉंग्रेस की तुलना में भाजपा सरकार आदिवासी समाज के लिए पांच गुणा जादा बजेट देती है अगर वो एक रुपया देते थे तो हम पांच रुपया देते हैं यह सो रुपया देते थे तो हम पांच सो रुपया देते हैं भाजपा सरकार ने ही 15 नवंबर यानी बगवान बिर्शा मुंडा के जन्म दिवस को जन जातिय गवरव दिवस गोशित किया हमारी सरकार आदिवासी सेनानियों और क्रांतिवारों को समर्पीत स्वतंत्रता सेनानी मुजियम बनवा रही है हमने चत जन जाति वरके चात्रों को दी जा रही चात्रवुत्ति उसको भी धाई गुना कर दिया है बीते नव वर्षों में तीन सो से अधीक एक लब्य मोडेल आवासी बिद्याला है मेरे जन जाती बच्चों के लिए हमने खोले है साथियों भाजपा सरकार देश में आकांची जिला कारकम चला रही है बस्तर संभा के भी अनेक जिले ये आकांची जिलों में शामील है अब तो हम उससे भी आगे बढ़ करके जिले से निकर के जाकरके आकांची ब्लॉक्स की पहचान कर रहे हैं इस अभ्यान के तहट सिच्छा, स्वास्त और रोजगार से जुड़े बड़े बड़े प्रोजेक्ट यहां शुरू होने वाले हैं इसके अलावा भी हम 36 गड़ के उसमें आदुनिक इंफ्रासेक्टर का अंदिर मार कर रहे हैं आज भी यहां 26,000, 27,000 करोड रुपिये उसके से भी अधिक प्रोजेक्ट बस्तर को मिले हैं, 36 गड़ को मिले हैं मेरे परिवार जनों, आज यहां बहुत बड़े और देश के आधुनिक तम स्टील कार खाने का लोकारपन हुआ है आप मुझे बताए आपको गर्व हो रहा है या नहीं हो रहा है इतना बड़ा स्टील का कार खाना आपको मिला है आपको गर्व हो रहा है या यह 36 गड़ कॉंगरिस वालों को नहीं हो रहा है इतना बड़ा कारकम अभी सरकार का था 36 गड़ सरकार का एक भी मंत्री भी नहीं आया मुख्य मंत्री भी नहीं उपमुख्य मंत्री भी नहीं आई आई भाया आपकी भलाई के काम में यह सरकार ने आना चाहिए मैं आना चाहिए को यह अगर भला चाहते हैं तो वहां आकर के बैठना चाहिए कि नहीं बैठना चाहिए नहीं आते हैं इसके दो कारण है एक उनको सरकार जाने की इतनी चिंता है इतनी चिंता है कि उनके पाद यहां आने के लिए समयी नहीं है सरकार बचाने में लगे हैं और दूसरा कारण है यह मोदी है अगर मोदी के सामने जाना है तो कोई आकंठ प्रस्टाचारी मोदी चे आख नहीं मिला सकता है और इसलिए वो आने से डरते हैं भाग जाते हैं मेरे साथियों यह स्टील का कारखाना मुझे आदे हमारे बली राम जी कर्शे मुझ जमाने से हमें कहा करते थे इस कारखाने की मांग आप सभी दसकों से कर रहे थे हमारी जब मुख्यमंत्रियों की मिटिंग होती थी मैं गुजरात से मुख्यमंत्रि के नाते मिटिंग में आता था दिल्ली में रमान सिंग जी 36 गड़ के मुख्यमंत्रि के नाते आते थे और हर मिटिंग में रमान सिंग जी स्टील के कारखाने के लिए जोर से आवाज उठाते थे आपकी आवाज वो वहाँ पहुंचाते थे लेकिन आप जानते हैं कॉंग्रेस ने ये मांग क्यों नहीं मानी इसके पीछे कॉंग्रेस के कर्ट, कमिशन और करप्षन की बोलबाला थी सोच पड़ी थी लंबे समय तक कॉंग्रेस की नीती रही है क्या करते थे कच्चा माल विदेश भेजो और फिर उसी कच्चे माल से बना महेंगा सामान महेंगे पैसे देखर के आयात करो कहते हैं न यहूं बार भेजो और फिर ब्रेड बना करके लाओ क्या ऐसा कोई करता है भई ऐसा कोई करता है क्या आप मुझे बताईए आप जो घर में चावल खाते हैं तो क्या ऐसा कोई करता है कि पहले उसका धान विदेश बेजा जाता है फिर वो धान विदेश में धुला जाता है फिर वो धान विदेश में साप किया जाता है फिर धान को वहीं विदेश में भी पकाया जाता है और फिर वो पका पकाया चावल आपको खाने के लिए मिल जाता है ऐसा कभी होता है क् आप अपना धान अपना चावल खुदी करते नहीं करते हैं आप धान भी यहीं उगाते हैं उसे साभ भी यहीं करते हैं यहीं पकाते हैं और यहीं अपने घर में खाते भी है लेकिन कॉंग्रेस को ये करने में कट की कट हो जाती है कमिशन नहीं मिलता है इसलिए क्या किया है उन्होंने ये हमारे इलाके में जो आयन और है न ये दुनिया का उत्तम से उत्तम आयन और है दुनिया का ये हमारे बस्तर में है लेकिन ये क्या करते थे आयन ओर मैंसे श्टील यहां बनाने के बजाए जिसका कोई हिसाब किताम न हो कितना माल निकाला पता न चले जितना उठा सकतो उठाओ विदेश भेज दो और बिच में मलाई खालो कोई भी सरकार होती तो उसकी प्रात्विक्ता होती कि यहां बस्तर में ही स्टील का कार खाना लगाए लेकिन कॉंग्रेस ने यहां से कच्चा माल निकाला और फिर कच्चा माली विदेश भेज दिया इसमें कॉंग्रेस के नेताओं ने कमाया यहां के नवजवानों को कुछ नहीं मिला बस्तर के नवजवान मद्दूरी करने के लिए दूसरे राज्यों में जाने के लिए मजबूर हो गए लेकिन भायों बहनों यह मोधी है आपके बीच में पला बड़ा है इसलिए आपका ही सोचता है गरीब की चिंता गरीब के हीत यही मोधी के दिमाग में भरा पड़ा रहता है इसलिए हमने दिली में मुझे आपने सेवा करने का मोका दिया हमने बस्तर में इस टील कारखाने का काम तेजी से पुरा करवाया भाजपास सरकार ने लगबग 24,000 करोड रुपिये इस टील के कारखाने पर लगाए इस से इस छेत्र के 50-55,000 साथियों को रोजगार मिलना तै हुआ है सरकार ने ये भी तै किया है कि इस टील की जो प्लांट की छमता है उसको और बढ़ाना है मुझे और पुझी लगानी है ताकि जादा लोगों को काम मिले यानि इस टील प्लांट पर अब जी हजारो करोर रुपियों का और निवेश होने वाला है और जब जादा निवेश होगा और बड़ा कारखाना होगा तो पूरे विस्तार की किस्मत और तेजी से बदलने वाली है अब मैं आपको बताता हूं मेरे यहां गुजरात में स्टील बनाने का एक कार खाना है वहां तो आयन और भी नहीं है हम भार जिलाते हैं लेकिन स्टील कार खाना होने के कारण कार बनाने काने कार खाने वाल लग गए काड़िया बनाने क्योंकि स्टील की उनको जरुवत थी पास महीं मिल जाता था अब यहां स्टील बन रहा है न और भी कार खाने यहां लगने वाले हैं और यहां पर करीब डेड़ लाग साथ्यों के लिए नोकरी की रोजगार की संभावना बनेगी और मेरे शब्द लिखिये भाईया आज 36 गड़ का नोजवान रोजगार के लिए भार जाता है एक दिन ऐसा आएगा हिंदुस्तान के नोजवान रोजगार के लिए बस्तर आना चाहेंगे आप कल्पना कर सकते हैं मोदी अगर यह काम कर देगा तो कॉंग्रेस के लोगों के लिए प्रश्टाचार के रास्ते रूख जाएंगे ख़दान मैसे जो माल खाते थे उस पर मोदी ने ताला लगा दिया और इसलिए छट पटा रहे हैं छट पटा रहे हैं आज भी आज भी कितनी जूठी बाते फ्यलाई लेकिन आपने उन पर यह तमाचा मारा है इतनी पब्लीक आकर के आपने उनको तमाचा मारा है जूठी बाते फ्यला कर इनका इरादा समझिये बस्तर के मेरे नौजवानों इनका इरादा समझिये ये जूठी बाते फैला कर ये स्टील प्लांट को भी हडपना चाहते हैं इस स्टील प्लांट को भी कॉंग्रेसी अपने बच्चों अपने रिस्तेदारों की तीजोरी भरने का माध्यम बनाना चाहते हैं लेकिन मेरे बस्तर के भाईयों बेनों ये मोदी की गारंटी है ये मोदी नहीं होने देगा ये बस्तर का स्टील प्लांट आपका है बस्तर के लोगों का है इस टील प्लांट के मालिक मेरे बस्तर के लोग है मेरे चत्तिसगड के लोग है मोदी इसका मालिक नहीं है और नहीं कोई देशरा नेता कोई कॉंग्रेसी को मैं इसका मालिक बनने देने वाला हूँ इस प्लांट के मालिक सिर्फ और सिरफ बस्तर के मेरे भाई बेहन है ये हक आपका है कोई आपका हक छिन नहीं सकता है इस पर कॉंग्रेस के नेताओं को किसी भी हालत में कबजा नहीं करने दिया जाएगा उनको कटकी कमपनी कमिशन कमपनी प्रस्ताचार बेहिमानी करने का मोका नहीं दिया जाएगा आप मेरे साथ सहमत है तो एक काम करिए अपना मोबाईल फोन निकालिए और उसकी फ्लेश लाइट चालू कीजिए मेरे इस बात के समर्थन में अपने मोबाईल की फ्लेश लाइट चालू के रिशाबाद देखे वा दूर दूर तक शाबाद यह यह ताकत है वा देखे यह मिडिया वाले आपकी फोटो निकाल रहे देखे यह समर्थन है यह स्टिल फ्लांट के लिए समर्थन है कैसा जुड बोलते थे और इमान दौरी देखिए यह सचा ही यहां देखिए बहुत बहुत धन्यवाद मेरे बस्तर के भाईयों बेनों मेरे परिवार जनों कॉंग्रेस का ट्रैक रिकॉर्ड दिखाता है कि उसे चत्तिसगर के लोगों की परवान नहीं है उसकी प्रात्विक्ता सिर्फ और सिरफ चत्तिसगर की संपदा को लूटना है चत्तिसगर की खनीज संपदा को लूटने भी कॉंग्रेस ने कोई कसर नहीं छोड़ी यहां से जो भी खनीज निकलता था उसका हलाब कॉंग्रेस के राज में यहां के नागरीकों को नवजवानों को नहीं मिलता था इसलिए दिल्ली में भाजपास सरकार बनने के बाद खनीज से जुड़ी निती में हमने बड़ा बड़लाव किया हमने डिश्ट्रिक्ट मिनरल फंड बनाने का फैसला किया यानि जो भी खनी यहां से निकलेगा उसका एक हिस्सा आपकी मालिकी का होगा आपके विकास के लिए होगा ये खनीज मोदी की मालिकी की नहीं है ये खनीज चत्तिसगण की कोंग्रेस सरकार की नहीं है ये आपकी है इसका हाग आपको देने का काम ये मोदी ने किया है भाजपा ने आपको विकास का साजेदार बनाया, आपको पांटर बनाया, इसके तहट 36 गड को 8,000 करोड रुपिये मिले हैं लेकिन जानते हैं कॉंग्रेस ने इस पैसे से क्या किया, क्या कि कॉंग्रेस सरकार ने इसमें भी गोटाला कर दिया है, ताथियों आपकी वन उपज के साथ कॉंग्रेस ने क्या किया, ये भी आपने देखा है, वन उपज तो हमारे जनजातिय समाज के आर्थिक जीवन का बह लेकिन जब तक दिल्ली में कॉंग्रेस सरकार थी तब तक ये लोग सिर्फ दस बारा वन उपजों पर ही MSP देते थे आज जो नवजवान है उन्हें ये पता होना चाहिए कि उनके माता पिता दादा दादी नाना नानी को कॉंग्रेस ने नमक से ठगा है ये आज के नवजवानों को मैं बताता हूँ चिरोंजी जैसे बहुमुल्य वनुत्पात हमारे आधिवाजी परिवार इखटा करते थे बोरा बोरा लेकर हाट मजार पहुंचते थे वहाँ उन्हें दो चार किलो नमक देकर ही ठगा जाता था आपके दादा दादी के साथ ये किया इनोंने ये तो भाजपा सरकार है कि जिसने राशन की दुकानों में मुप्त में नमक देना शुरू किया तब जाकर कॉंग्रेस का इस शोशन बंद हुआ जो उत्पात MSP के दाइरे में नहीं थे उन्हें कॉंग्रेस के ठेकेदार ऐसे ही ओने पोने दाम पर खरीते थे फिर जादा मुनाफा पर बेद लेते थे आज बाजपा सरकार करीब करीब 91 उपज को MSP के दाइरे में ला चुकी है कितनी? कितनी? 90 कितनी? पहले कितनी थी? 10-12 कॉंग्रेस के जमाने में कितनी थी? कॉंग्रेस के जमाने में कितनी थी? मोदी कितना पहुचाया? मोदी ने कितना पहुचाया? यह आपके प्रती जो प्यार है न उसके कारण होता है भाजपा सरकार ने बन धन केंद्र बना कर बन उपाज के बहतर दाम देने का रास्ता खोला है आज 36 गड के हजारों आदिवासी बेनों भाईयों को बन धन केंद्रों में रोजगार मिला है साथ क्यों? कॉंग्रेस की सरकार ने यहां तेन दूपत्ता संग्राकों के साथ क्या किया था? यह भी आप अच्छी तरह जानते हैं बाजपाज सरकार ने तेन दूपत्ता के काम से जुड़े परिवारों के लिए जो भी कल्यान कारी कारकम बनाये थे वो कॉंग्रेस ने बंड कर दिये बोनस कभी मिलता है कभी नहीं मिलता मिलता है तो कम मिलता है और पाना है तो कॉंग्रेस वाले का कुर्टा पकड़ के जाना पड़ता है उसके जेब में कुछ डालना पड़ता है तेन दूपत्ता की खरीदी कभी होती है कभी नहीं होती है आदिवास्यों का ऐसा सोसन अब 36 गड़ में नहीं चलेगा जैसे ही यहाँ भाजपास सरकार बनेगी वैसे ही तेंदू पत्ता संग्राव को के लिए के पहले की तरह ही बहतर व्यवस्ता बनाई जाएगी साथियों मैं आज 36 गड़ के धान किसानों को भी मेरे दिल की एक बात बताना चाहता हूँ कॉंग्रेस आपको धान की किमतों के नाम पर दोखा दे रही है जूठ बोल रही है सच्चा ये है कि 36 गड़ के धान किसानों का दाना दाना याद रखेंगे याद रखेंगे कि भूल जाएंगे गाउं गाउं जाके बताएंगे 36 गड़ के धान किसानों का दाना दाना केंद्र सरकार खरीती है मोदी सरकार खरीती है भाजपा सरकार ने एक लाख करोर रुपिये 36 गड़ के धान किसानों को दिये है यहाँ पर जब भाजपा सरकार बनेगी तो धान किसानों का पूरा पूरा ध्यान रखने की गारंटी यह मोदी की गारंटी है मेरे बस्तर के भाईयों बैनों मेरे 36 गड़ के भाईयों बैनों मेरे 36 गड़ के नवजवान मेरे बस्तर के नवजवान मोदी आज कहने आया है आप मेरे शब्द लिख करके रखे आपका सपना ही मोदी का संकल्प है यही मोदी की गारंटी है। आज बस्तर सहीर पूरे देश में आईश्मान भारत योजना के तहत हिल्ट एंड वेलनेस सेंटर बने हैं। पूरे चत्तिश गड़ में ऐसे लगवग छे हजार अस्पताल मनाए जा चुके हैं। इन मेंसे एक हजार से अधीक आईश्मान हेल्ट एंड वेलनेस सेंटर तो सिरफ और सिरफ ये बेरे बस्तर संभाग में हैं। मोदी देही आपके पांच लाख रुपे तक मुप्त इलाज का प्रमंद किया। गरीप्त को मुप्त राशन की व्यवस्ता की पक्के घर का इंतजाम किया। पिजली और पाइप से पानी का प्रबंद किया। आदिवासी परिवारों के बेटे बेटियों के स्वरोजगार के लिए सरकार विशे स्टेंड अप इंडिया योजना चला रही है। साथियों आज मैं बस्तर के 36 गड़ के युवासाथियों को भी एक बात पताना चाहता हूँ। जो पहली बार अपना वोट डालने जा रहे हैं। ओ नवजवान मेरी बात सुनिये। आपको 2014 से पहले की घटनाओं के बारे में जानना जरूरी है। 2014 से पहले दिल्ली में जो सरकार थी ना अकबारों में बड़े बड़े गोटाले चाहे रहते थे। लाखों करोडों के गोटाले यही खबरे होती थी। और पूरी दुनिया में हमारे देश का नाम पूरी तरह बदनाम करके रखा था। 2014 में देश ने कॉंग्रेस की सरकार को उखाड़ फैंका और पूरन बहुमत की भाज़पा सरकार दिल्ली में बनाई। आज गोटालों के बजाए दुनिया में भारत के गवर्ब के चर्चा होती है। भारत के सामर्त के चर्चा होती है। आप बजे बताrh Presta एपूस्थे दुनिया में हिंदुस्थे का डंकë भज़ रहा है कि निवे दाराहे। आपको गवर होता है नहीं होता है आपका माथा उंचा होता है नहीं होता है इसलिए मेरा युवा साथियो आपको एक बात जरूर ध्यान रखनी है आज देश के बहुत कम राज्यों में कॉंग्रेस की सरकारे बच्ची हैं और एक बार जाती है ना 25-25 साल तक वापिस नहीं आती है और इसलिए जब इनके पास सरकारे ही कम है तो लूट का माल कुछी जगह से लूटना पड़ता है इसलिए जहां भी इनकी सरकार बनती है वो जम करके लूटते हैं पूरे हिंदुस्तान में उन्होंने राज्यस्तान चतिश गड़ ऐसे राज्य को लूट का सबसे बड़ा खजाना बना दिया चतिश गड़ के ही लोग मुझे बताते हैं कि कॉंग्रेस के हर छोटे बड़े हर नेता ने 15 साल जो तक सरकार नहीं दिना वो जो खाद पड़ गई दिना वो भी जमा करने में लग गए पांच सालों में यानि 15 साल तक इनको चतिश गड़ को लूटने का मोका नहीं दिया अब वो सारी कसर भी अभी निकालना शुरू कर दिये है अरे इन्होंने तो गोमता के नाम पर भी प्रस्टाचार किया है जिन्होंने गोबर तक को नहीं छोड़ा उन्होंने क्या क्या नहीं किया इनके ब्रस्टाचार के सबसे बड़े भुक्त भोगी मेरे नवजवान है मेरे बस्तर के लोग है कॉंग्रेस ने युवाओं को नोकरी का वादा दिया था लेकिन नवजवानों की नोकरी में ही गोटाला कर दिया कॉंग्रेस के नेताओं ने PCS भरतियों में अपने बच्चों अपने रिष्टेदारों को सेट कर दिया क्या अग नहीं किया चारों तरब लूट बचाई यह नहीं बचाई इनकी पार्टी तो राजनिती में भी अपने ही बच्चों को सेट करती है और नोकरियों में भी यही करती है 36 गड़ के लाखों परिवारों आदिवासी पिछडे परिवारे के बच्चों से कॉंग्रेस ने नोकरियां छिन ली है आपका अधिकार छिन लिया है नोकरियों तो दी नहीं जो पहले से सरकारी नोकरी में है उनको भी कॉंग्रेस ने लोगों ने लूटा है परिशान किया है ट्रांसपर पोस्टिंग को लेकर यहां सरयाम प्रस्टाचार हो रहा है बोली बोली जाती है ऐसे ही उगाई की जा रही है इसलिए चत्तिजगड कह रहा है आउ नहीं सहिवो बदल के रही हो आउ नहीं सहिवो आउ नहीं सहिवो यह नहीं सहिवो चाथियो आप आश्वस्त रहिए आप कॉंग्रेस की सरकार बदलिए भाजपा इस पूरे लूट तंत्र को बदल देगी यह कॉंग्रेस ने लोग तंत्र को लूट तंत्र बनाया है और प्रजा तंत्र को परिवार तंत्र बना दिया है भाजपा सरकार बनते ही PCS गोटाले की जाच होगी गुनेगार भी कितना ही ताकतवर हो मोदी उसको जेल में डाल करके ही रहेगा हाद नहुजवान हाद सरकारी कर्मचारी को पुरा न्याय मिलेगा मेरे परिवार जनो कल से कॉंग्रेस ने एक अलग लाप आरा अपना शुरू कर दिया है ये कॉंग्रेस के नेता कहते हैं जितनी आबादी उतना हक मैं कहता हूँ इस देश में अगर सबसे बड़ी कोई आबादी है तो वह आबादी गरीब है और इसलिए मेरे लिए गरीब ही सबसे बड़ी आबादी है और गरीब का कल्यान यही मेरा मकसद है मैं सोच रहा था कि पूर्वप्रधानमंत्री मनमोंसी जी क्या सोच रहे होंगे भारत के पूर्वप्रधानमंत्री मनमोंसी जी तो कहा करते थे कि देश के संसाधनों पर पहला हग माइनोरिटी का है अल्प संख्यकों का है और उसमें भी मुसलमानों का है अब कॉंग्रेस कह रही है कि आबाई आबादी तै करेगी कि पहला हग किसका होगा यानि क्या अब अल्प संख्यकों का हग कॉंग्रेस कम करना चाहती है क्या और आबादी के ही हिसाब से ही अपते होने वाला है तो पहला हग किसका होगा भाई किसका होगा आबादी किसकी ज़्यदा है किसका हग होगा सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदु अब आगे बढ़कर अपने सारे हक लेले किया मेरे परिबार जणों मैं पिछले कापी समय से कह रहाऊं और फिर आज दोरा रहा हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी को अब कॉंग्रेस के लोग नहीं चला रहे हैं कॉंग्रेस के बड़े बड़े नेता मुँपे ताला लगा के बैटे हैं न उनको पूछा जाता है न वो ये सब देख करके बोलने की हिम्मत करते हैं अब तो कॉंग्रेस को आउट्सोर्स कर दिया गया है कॉंग्रेस को अब ऐसे लोग चला रहे हैं परदे के पिछे लोग ऐसी कमाल कर रहे हैं ऐसे खेल खेल रहे हैं जो देश विरोधी ताकतों से मिले हुए है कॉंग्रेश किसी भी किमत पर देश के हिंदुओं को बाढ़ कर भारत को तबाह कर देना चाहती है कॉंग्रेश गरीबों को बाढ़ना चाहती है मोदी ने पिछले दस्तान में सारी योजना ऐसे बनाई ताकि गरीबों में एक आत्मे विश्वास पैदा हुआ है और मेरे लिए तो इस देश का गरीब यही सबसे बड़ी जाती है यही सबसे बड़ी बिलादी है अगर गरीब का भला हो गया देश का भला अपने आप हो जाएगा आज तक कॉंग्रेश ने यह खुलासा नहीं किया है कि कॉंग्रेश ने एक दूसरे देश के साथ क्या गुप्त समझोता किया है लेकिन देश देख रहा है इस समझोते के बाद कॉंग्रेश और ज्यादा भारत की बुराई करने में मजा आने लगी है भारत के अच्छी बातों को बुरी तरह पेश करने में मजा रही है ऐसा लगता है जैसे उनका भारत का प्रेम ही कम होता जा रहा है मैं सभी देशवासियों आपको आगाह करता हूँ कॉंग्रेस और उसके सयोगों की इस नई साजी हमें सतक रहना चाहिए और अगर हक की बात करनी है तो मैं कहूंगा कि इस देश के संसाधनों पर पहला हक भारत के गरीब का है गरीब चाहे वो दलीत हो गरीब चाहे वो पिछडा हो गरीब चाहे आदिवासी हो गरीब चाहे सामान्य वर्ग से हो हमें सबसे बड़ी जाती मेरे लिए गरीब है हमें गरीब की चिंता करनी है हमें गरीब का जीवन बदलना है Congress देश के लोगों में आपसी खाई बढ़ाना चाहती है बैर भाव बढ़ाना चाहती है इसलिए Congress अब पुरी नई भाशा बोलने लगी है मेरे परिवार जनो Congress के दसोकों के शासन ने देश को सिर्फ गरीबी दी है कॉंग्रेस ने समाज को जाती के आधार पर बांटने का ही काम किया है ताकि इनका वोट बेंक सुरक्षित रहे कॉंग्रेस आज भी इसी काम में जुटी है आज भी यहां 37 गड़ में अलग-अलग समाज अपने हक के लिए आवाज उठा रहे है लेकिन कॉंग्रेस के सरकार साजिस के तहत उन्हें जेल में डाल देती है उनकी आवाज को दमाने में जुटी है दूसरी तरब भाजबा सरकार सामाजी ज्याय के लिए पुरी तरफ समर्पित है हाल में ही संसद में महरा महरा समाज को S.C. वशा दिया गया है इस समाज के माँग यो भाजबा सरकार ने पूरी की है वर्षों तक अपने दिकारों से वंचित रहे अवारा आदिवासी वरकों को S.C. का दरज़ा देकर भाजबा सरकार ने एक पहतिया से नणे लिया बटलाब हर गारंटी पुरा होने की गारंटी कॉंग्रेस ने बहलाओं को भी दसकोता कारक्षन के बिना दोके में रखा नारी शक्ति बंदन अधिनियाम आदिवासी बेटी हमारी माननी राजपती दवपती मुर्मुर जी के हत्ताक्षर से कानून बन गया है अब यहां के S.C.S.T. समाज सभी बेनों के लिए विजान सबारों लोक सबा में 33% सित्यारक्षित हो गई है इसलिए कॉंग्रेस के कुशासन को हटाना है और बाजपा के सूशासन को लाना है इसलिए पूरे बस्तर को जगदलपूर को 36 गड़ को आज एक संग्यल पलेना है यहां कॉंग्रेस के कुशासन को हटाएंगे और बाज़पा के सूशासन को लाएंगे जब विकास का डबल इंजीन यहां फिर लगेगा यहां बाज़पा का मुख्यमें तिर्वेनेगा तो फिर से 36 गड़ विकास की नई रफ्तार पकड़ेगा एक बार फिर इतनी बड़ी तादार में आए आपने आशिरवाद दिये मैं आपका रदेश से बहुत बहुत आभार करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद दोनों हाथ उपर करके बूलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद